नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation Live और मैं हूं आपके साथ रवीना। तो हम Gandhi Nagar Vidhansabha घूम रहे थे तो रघुपुरा वार्ड में अभी हम मौजूद हैं 27 ई। वहाँ के एक प्रत्याशी हैं आम आदमी पार्टी से Himani Sharma जी, उनसे बातचीत करते हैं कि अभी जो MCD Elections आने वाले हैं उनको लेकर क्या विज़न है उनका। नमस्कार मैम।
नमस्कार जी।
मैम, शुरुआती क्वेश्चन यही होगा कि क्योंकि इलेक्शंस जो बिल्कुल नज़दीक आने वाले थे लेकिन पोस्टपोन्ड हो गए हैं, देखते हैं आगे क्या रहता है, तो विज़न क्या है आपका उन इलेक्शंस को लेकर?
तैयारी पूरी है और पोस्टपोन क्यों हुए ये रीज़न सभी जानते हैं, क्योंकि bjp को थोड़ा सा डर लग गया है आम आदमी पार्टी से, क्योंकि हमने काम ही इतना किया है और केजरीवाल जी ने काम, उनकी नीतियाँ ही इतनी अच्छी हैं तो डरना लाजमी था bjp का।
तो डर लग गया तो अभी क्यों, मतलब अभी क्यों उन्होंने ये डर फिर दिखाने का, अगर उनको डर था तो शायद पहले भी पोस्टपोन करवा सकते थे वो ये।
एक्चुअली अब सिर पे इलेक्शंस है, कुछ ही दिन रह गए थे डेट क्लियर होने में, और उन्होंने काम, हम हमेशा अपने लाइफ में कंप्लेंट करते हैं क्योंकि जगह जगह उन्होंने काम कुछ नहीं किए, तो अब उन्हें अपने काम दिखाने के लिए, अपना प्रचार करने के लिए वक्त चाहिए था और ये वक्त और किसी तरह नहीं मिल सकता, तो उन्होंने यही रीज़न अपनाया कि हमें टाइम चाहिए, हमें ये करना है, तो इसी वजह से शायद कि अपना प्रचार करें और जो काम की हम इतने सालों से शिकायत कर रहे थे और जो उन्होंने नहीं करे, तो वो किसी तरह भी वो मतलब अपना कवर करना चाहते हैं इस काम को।
लेकिन क्या आपको लगता है ये जो इतना कम समय उन्हें मिला है, इतने समय में वो कवर कर सकते हैं? अगर पाँच साल में कवर नहीं हुआ है तो मेरे को नहीं लगता दो महीने में कवर वो कर पाएंगे।
कवर तो नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमने इतनी मेहनत जो कर ली है और इतने सालों में जो वो जो उनका काम था ज़रूरी था, यहाँ के जो निगम पार्षद हैं उनका काम था, इतने सालों में वो कर ही नहीं पाए, वो तो कवर कभी नहीं हो सकता, चाहे वो कितने ही साल लगा दे इस बार।
ये भी चीज़ है कि जो यहाँ के निगम पार्षद हैं bjp से श्याम सुंदर अग्रवाल जी, वो मेयर भी हैं इस दिल्ली के, तो हो सकता है कि इस एरिया में आम आदमी पार्टी का अपना वो दिखाना या एमसीडी में अपना एक जमाना मुश्किल हो सकता है थोड़ा।
जी मुश्किल तो होगा क्योंकि इतने साल में जो उन्होंने नहीं करा वो एक दिन या कुछ दिन या कुछ महीनों में तो कवर हो ही नहीं सकता। और ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ इस एरिया में, उनका एरिया बहुत बड़ा आता है और मैं जगह जगह जाती हूँ, एक एक गली हम गए हैं, लोगों ने खुद आके शिकायतें करी हैं कि उन्होंने तो उन्हें ये भी नहीं पता था कि हमारे यहाँ के मेयर एम एल कौन है, मतलब श्याम सुंदर अग्रवाल भी हमसे ही पता लगा अच्छा ये लीडर है, इनको काम करना चाहिए, और बहुत उन्होंने कंप्लेंटें भी करी हैं, तो आज तक तो जो काम नहीं किया वो अब कुछ टाइम में तो कवर बिल्कुल नहीं कर पाएंगे।
तो अगर जनता इतनी परेशान है bjp से तो पंद्रह साल कैसे फिर, मतलब पंद्रह तीन कार्यकाल से कैसे फिर bjp दोबारा रिपीट हो रही है एमसीडी में?
देखिए, काम के ऊपर है, वो मोदी जी के नाम पे है जो पंद्रह साल से है।
तो जो अभी यहाँ पर है तो क्या वो केजरीवाल जी के नाम पर नहीं है?
जी, अब आएगी ना, अब आप लहर देख ही रहे हैं, क्योंकि पंद्रह साल उन्होंने झेल लिया बहुत तकलीफ़ें। उन्होंने सोचा एक मौका, एक मौका। अब केजरीवाल जी मैदान में उतरे हैं और सबको पता लगा है कि उन्होंने काम क्या किया है, क्योंकि कभी-कभी होता है जैसे वो नीतियाँ निकालते हैं और वो जगह-जगह नहीं जा पाती, क्योंकि हम एक, हम मेरे तक नीति आई, मैं दूसरे को जब तक नहीं बताऊंगी उसके बारे में वो उस चीज़ को नहीं यूज़ करेगा। तो अब धीरे-धीरे उन अब लोगों तक वो चीज़ें पहुंच गई हैं।
नीतियों की आपने बात की, तो जो केजरीवाल जी ने शराब नीति वो लेकर आए हैं तो उससे खास bjp भी काफ़ी प्रदर्शन कर रही है उसके खिलाफ, और काफ़ी जनता भी ऐसी बातचीत अगर हम करते हैं तो सामने आई है कि हाँ जनता इससे परेशान है, तो इस पर क्या बोलना चाहेंगे आप?
जी, वैसे इस पे बोलने का तो है नहीं, लेकिन मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी, अगर शराब की बात है तो वो सरकारी काम होना चाहिए था, लेकिन अभी सरकारी ठेके सारे बंद हैं, आपने ध्यान दिया हो तो ये प्राइवेट ठेके हैं और प्राइवेट होने के कारण प्राइवेट वालों को हम जगह-जगह रोक नहीं सकते अभी।
तो वो प्राइवेट किया किसने मैम?
और देखिए, अब सरकारी कुछ तो निकालना था, हमने उन्हें इतना, मतलब केजरीवाल जी ने उन्हें इतना मौका दिया कि आपको हम, हम बंद कर रहे हैं, अब अपना उतना लिमिट, लेकिन उन्होंने भी हद कर दी, तो इस चीज़ पे रोकथाम होगी, ऐसी बात नहीं।
कब? अभी इलेक्शंस बिल्कुल नज़दीक थे तो शायद ज़्यादा बातचीत हो रही थी इसकी, लेकिन जैसे पोस्टपोन्ड हो गए हैं तो ये मामला भी धीरे धीरे नीचे जाता हुआ नजर आ रहा है, तो कब फिर इस पर एक्शन लिया जाएगा?
एक्शन बिल्कुल लिया जाएगा और इस पे एक्शन की बात चल भी रही है, इसीलिए जो अभी स्कीमें वगैरह चल रही थी वो बंद भी हो गई हैं और धीरे-धीरे इस पे एक्शन लिया जाएगा। केजरीवाल जी की नज़र है इस पे बिल्कुल।
तो एक और अ, सवाल हम जनता से रिलेटेड ये पूछना चाहेंगे कि अगर आप मतलब आम आदमी पार्टी आपको चुनती है टिकट के लिए और जनता भी अपना भरोसा दिखाती है, तो आपके क्या ऐसे कार्य होंगे, क्या ऐसा विकास के कार्य आप लेकर आएंगे जो क्षेत्र को मदद कर सकते हैं ऊपर उठने के लिए?
देखिए, सबसे पहले यहाँ का काम है सफाई, क्योंकि हमारा जो बैक साइड अजीत नगर है और हमारे सारे जो यहाँ पे आप खुद ही आपने सर्वे किया होगा, आप घूमे होंगे, क्योंकि सफाई से बहुत रिलेटेड परेशानियाँ हैं, नाले, सड़कें, लाइटें और कर्मचारियों की तनख्वाह सबसे पहले।
लेकिन तो जो फिर जो bjp आरोप लगा रही है आम आदमी पार्टी पर कि उनका फंड नहीं मिल रहा है इसलिए वो काम नहीं कर पा रहे, तो क्या उस पर क्या फिर क्या आम आदमी पार्टी क्या सच में नहीं दे रही है उनको फंड?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आम आदमी पार्टी फंड नहीं देती तो हम इतने उससे कैसे कह सकते हैं कि bjp काम नहीं कर रही, ऐसा कुछ नहीं है। फंड की बात है, वो बिल्कुल जैसे ही केजरीवाल जी एमसीडी में आएंगे वो फंड भी दिया जाएगा, एक एक काम को ढूंढ ढूंढ के किया जाएगा, क्योंकि जो ऊपर दिख रहे हैं वो तो होंगे ही, लेकिन जो जड़ में अंदर गलियों में बहुत चीज़ें हैं ऐसी जो नहीं हो पा रहे हैं, एमसीडी के थ्रू भी करने चाहिए, वो नहीं हो पा रहे हैं, एक एक काम किया जाएगा। और यही जनता से रिक्वेस्ट है कि प्रॉब्लम्स, वो सबसे बड़ी बात है कि जब आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं को देखते हैं, कोई भी लीडर को देखते हैं, तो वो खुद अपनी प्रॉब्लम शेयर करने आते हैं और इन्हें हिचक भी नहीं होती कि कोई लीडर आया है, कोई नेता आया है, वो खुद आते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है क्योंकि लोग डरते हैं लीडर के पास जाने से, कार्यकर्ता उसे कैसे डरते हैं कि यार ये आ गए फिर, लेकिन वो खुद हमें बताते हैं कि बेटा ये परेशानी है और ये काम नहीं हुआ है। तो हम इतना अभी यही कह सकते हैं कि एमसी
क्या ये ऐसा है क्योंकि अभी एमसीडी में केजरीवाल जी की मतलब सत्ता नहीं है, तो क्या ये जब आप जीत जाएंगे, अगर मान लीजिए होता है ऐसा, तो क्या बाद में ऐसा ही हो जाएगा कि वो दोबारा जनता उनके पास आने को डरेगी, या फिर जो कार्यकर्ता हैं या फिर जो निगम पार्षद बनते हैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती कि वो खुद जनता के पास जाए, ना कि जनता उनके पास आए?
जी, यही तो हमारे आम आदमी पार्टी की खासियत भी है, क्योंकि पहली बात तो किसी को हिचक होगी ही नहीं हमारे पास आने की, वो खुद आएंगे। हमने अभी तक जितना करा है कि वो अपनी बेटी मानते हैं, तो वो खुद मुझे मतलब परेशानियां बताते हैं। तो सबके लिए यही है कि मैं खुद, उनको आने की ज़रूरत नहीं है, मैं खुद जाऊंगी, एक एक घर जाऊंगी कि आपकी परेशानियां क्या हैं, आपकी दिक्कतें क्या हैं, और जो अब तक दिक्कतें हमें दिखी हैं हमने करी हैं, और कोशिश करिए कि हम अपने पर्सनल भी उसको दीप नवीन चौधरी दीपू जी तक उन्होंने खुद सबकी सहायता करी, चाहे लाइट हो, चाहे सफाई हो, चाहे सड़क हो, जो जो हमें परेशानियां आती हैं। और आगे भी यही रहेगा कि हम एक एक प्रॉब्लम्स को खुद पूछ के सॉल्व करेंगे, उन्हें शिकायत का एक भी मौका नहीं देंगे, एक भी पॉइंट नहीं आएगा कि उन्हें ये कहना पड़े कि बेटा ये काम नहीं हुआ, जी निगम पार्षद हो आपने ये काम नहीं किया, ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ बनने के लिए। तो ये थी Himani Sharma जी। इनका कहना है कि अगर इनकी सरकार यहाँ आती है, जनता इनको अपना समर्थन देती है, तो जो एमसीडी का जो काम होता है, बेसिक चीज़ें होती हैं, सफाई करवाना, पार्कों की सफाई करवाना, लाइट्स वगैरह लगवाना, जो इनका कहना है कि अभी नहीं हुआ है इस क्षेत्र में, तो ये वो करवाएंगे। तो आगे जनता के हाथ में है कि जनता किसको अपना समर्थन देना चाहेगी, जनता किस पे अपनी उम्मीदें लगाना चाहेगी। अभी तक के लिए इतना ही। ऐसी जानकारियों के लिए बने रहे Nation Live के साथ। कैमरामैन मनीष त्रिपाठी के साथ मैं रवीना।